Assalamu alaikum, welcome back to Aviator for you. This is Mohamad Aram and I am the student of Aviation Management. My mission is to spread awareness about aviation. As you know, this is the fastest growing industry. So last video में हमने आपको तर्गो प्रॉप इंजन्स के बारे में बताया था. जिसका लिंक मैं दिस्क्रिप्शन में में मेंशिन कर दुआ. और आज की वीडियो में हम आपको तर्गो जैट इंजन्स के बारे में बताने वाले हैं. वीडियो काफी इंफर्मेटिव होने आलिए, वीडियो का एंट तक जरूर देखिएगा. अगर वीडियो आपको पसंद आए, तो वीडियो को लाइक और कमेंट कर दिएगा. और चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, ताके मजीद आने वाली वीडियो के डिट आपको मिलती रहें. वीडियो को बिना मज़ाय किये, चलते हैं वीडियो की तरफ. So without wasting our time, let's start today's topic with the greatest name of Allah. So first of all, मैं आपको बताते चलूँ कि टर्बो जैड इंजन दिखता गैसा है. So basically, वो कुछ इस तरीके का दिखता है. ये इंजन इतना powerful होता है कि इसकी range में अगर कोई भी चीज हो, तो ये इंजन उस चीज को अपने अंदर खीच के उसके सेकंड में हजारों टुकडे कर सकता है. Now we have to discuss how it's work. So it produced all of its thrust by ejecting a high energy gas stream from the engine exhaust nozzle. अच्छा जी ये टर्बो जैड इंजन जोई, ये जादा तर बड़े एरकाउट में इंस्टॉल लिता है. क्योंकि ये जादा पावरफुल होता है टर्बो प्रॉप इंजन से, और जादा बड़े एरकाउट को अब्यस्टी जादा पावरफुल इंजन रिक्वाइड होता है, इसलिए ये बिसिकली जादा बड़े एरकाउट में इंस्टॉल किया जाता है. अच्छा जी, जैसा कि आप जानते हैं, जितने भी बड़े एरकाउट होते हैं, वो अपनी एफिशेंसी को मेंटेन करने के लिए ज्यादा हाइड प्रिफेर करते हैं, और ये जो टर्बो जैट एंजने हैं, इसकी भी यही सिमिलर्टी है, कि ये ज्यादा हाइड पे ज्या जादा बड़ा रंबे रिकाइड होता है, एस सम्पियर टू टर्बो प्रॉप इंजन एरकाउट, सो आज की वीडियो यही तक थी, वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग थी, होप आपको पसंद आई होगी, और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो, तो लाइक और कमेंट क करके हमें जरूर बताईएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं गुरियेगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, अल्लाहाफिस।